Hi guys, welcome to on my YouTube channel the Orbit Brilliant Academy. मैं फैसल आप लोगों के सामने मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट विद एडजस्टमेंट की टॉपिक करा रहा था, जिसमें मैंने आपको कई एडजस्टमेंट कराए थे। अब हम आगे के एडजस्टमेंट पे आ रहे हैं, that is called deferred revenue expenditure. Deferred revenue expenditure होते क्या है, पहले हम इसको समझते हैं। ऐसे खर्च जो हैं तो एक्चुअल में खर्च, बट उसका बेनिफिट हमें कई सालों तक होने वाला है। मतलब ऐसे खर्च जो वास्तव में रेवेन्यू expenditure है, जिनसे हमें कोई एसेट्स नहीं मिलता, उसके बावजूद भी इसका फ़ायदा कई सालों तक होता है, तो ऐसे खर्चों को हम deferredrevenueexpenditure कहते हैं। अगर क्वेश्चन में deferredrevenueexpenditure दे रखा हो और कह रखा हो कि इसकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है या इसके जो बेनिफिट्स हैं वो जितने साल तक चलेंगे, जैसे मान लो तीन साल चल रहे हैं, पाँच साल चल रहे हैं, सात साल चल रहे हैं, तो आप उनके खर्चों को उतने सालों में राइट ऑफ करोगे। बस यही समझना है हमें। तो deferredrevenueexpenditure में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं आपके पास, जैसे एडवर्टीजमेंट के नाम से हो सकता है, एडवर्टीजमेंट हो सकता है, कोई से प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस हो सकते हैं, प्रीलिम लिख देता हूँ, expenditure होते हैं, इस टाइप का कुछ हो। अब इन खर्चों के लिए दे दिया, जैसे मान लो एडवर्टीजमेंट है, अब कह दिया इसका बेनिफिट जो है इसका वन थर्ड जो है आपको पीएनएल में ट्रांसफर करना है, या कह दिया प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस है, इसका फाइव इयर्स तक इसकी बेनिफिट कैरी करनी है। इसका मतलब क्या हुआ, आप क्या करोगे, जो एडवर्टीजमेंट आपके क्वेश्चन में दे रखा है उसका वन थर्ड निकालो, वो आप पीएनएल में शो कर दोगे, और जो टू थर्ड अमाउंट है उसको आप बैलेंस शीट में एज एसेट शो करोगे। यानी देखो इसका ट्रीटमेंट हम जब करेंगे तो रेवेन्यू expenditure का जितने साल लास्टिंग बोला उतना portion, portion of current year जो है उसको आप डेबिट ऑफ पीएनएल में दिखाओगे, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, और जो बाकी जो रेस्ट अमाउंट है, rest amount will shown in asset side of balance sheet, यानी बैलेंस शीट के एसेट्स में शो करोगे। जैसे सपोज करो आपके पास क्वेश्चन में दे रखा है एडवर्टीजमेंट है, मान लो सपोज करो हम इसी को समझ रहे हैं, एडवर्टीजमेंट फिफ्टी थाउजेंड दे रखा है आपके पास। अब आपसे क्या कह रहा है, फिफ्टी थाउजेंड में एडवर्टीजमेंट जो है उसको कह रहा है इसको पाँच सालों तक कैरी करना है, तो इसका वन फिफ्थ आप यहाँ निकालोगे, वन फिफ्थ ऑफ फिफ्टी थाउजेंड, जो ये टेन थाउजेंड आ रहा है ये आप पीएनएल में शो कर दीजिएगा। और बैलेंस शीट में एसेट साइड में आप क्या करोगे, फिफ्टी थाउजेंड जो एडवर्टीजमेंट का है उसमें से टेन थाउजेंड माइनस करके फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ जो है आप एज ए एसेट शो कर दीजिएगा। समझ में आ रहा? अब यहीं पे अगर सपोज करो ये फाइव इयर्स की जगह फोर इयर्स में कहता तो वन बाय फोर करते ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड होता, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस करके thirty seven thousand five hundred, ये दो जगह ट्रीटमेंट होगा। I hope आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक, अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ गए, managers commission on net profit. कई बार क्या होता है, हम अपने मैनेजर्स को मोटिवेट करने के लिए एक तरह से कहो कि उन्हें प्रॉफिट का कुछ शेयर दे देते हैं। नॉर्मल वे में समझो, जैसे वर्कर जो है मैनेजर की तरह काम कर रहा है, हम उसको सैलरी देते हैं, वो अपना सुबह से शाम तक का जो उसका ड्यूटी है वो परफॉर्म करता है। बट वो तो एज ए वर्कर काम करेगा, चाहे हमारे सेल्स हो या ना हो, हमें प्रॉफिट हो या ना हो, उसे सैलरी तो देनी ही है हमें। बट अब हम उसे मोटिवेट करना चाहते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रॉफिट अर्न करके दे। इसके लिए हम क्या करते हैं, हम उसे प्रॉफिट में एक शेयर दे देते हैं कि अगर आप प्रॉफिट अर्न करोगे तो जो प्रॉफिट आप अर्न करके दोगे उसका हम इतने परसेंट आपको एज ए प्रॉफिट का शेयर देंगे कमीशन के रूप में। तो जाहिर सी बात है वो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करेगा ताकि उसके कमीशन ज़्यादा हो, बदले में हमें भी प्रॉफिट अर्न हो जाएगा। तो mananager's commission को हम ट्रीट कैसे करते हैं, अब इसके दो केस समझो। एक, अगर ये सिर्फ इन ट्रायल बैलेंस दे रखा हो तो ट्रायल बैलेंस में दे रखा है तो कोई बात ही नहीं है, expenditure है, expenditure की तरह आप पी एन एल के डेबिट में डाल दोगे। तो यहाँ पे ये आ गया सिर्फ debit of profit and loss में। बट इतना सिंपल क्वेश्चन आपको देगा नहीं कि आपको सिर्फ ट्रायल बैलेंस में दे दिया आप मजे ले लो, नहीं। अब क्या होगा, ये नॉर्मल में दे रखा होगा एडजस्टमेंट में, इन एडजस्टमेंट अगर दे रखा हो तो इसके दो ट्रीटमेंट होंगे। दो ट्रीटमेंट कहाँ कहाँ होंगे वो समझो। एक तो वही debit of profit and loss में आप शो करोगे, दूसरा क्या करोगे, as a liabilities side of balance sheet show करोगे, यानी बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड। अब एक बात और ध्यान रखना, जब मैनेजर कमीशन दिया रहेगा तो हम इसको आउटस्टैंडिंग कमीशंस के नाम से दिखाएंगे। मैंने mananager's commission आउटस्टैंडिंग ये वर्ड लिखोगे आप, ज़्यादा अच्छा होगा। mananager's commission आउटस्टैंडिंग ओएस लिख देता हूँ, आप समझ लोगे इसे, ठीक है। ये तो हो गया नॉर्मल चीज़ें, पक्का है, बट इतना भी आसान नहीं होगा, इसके साथ भी थोड़े ट्रिक बनाए जाएंगे। मैनेजर के कमीशन दो तरह के, के हो सकते हैं। एक होता है क्या, चलो अब इसी को हम समझते हैं। मैनेजर के कमीशन एक होता है before charging such commission, word होगा बिफोर चार्जिंग कमीशन, ये वर्ड होता है। एक लिखा होगा आपको आफ्टर चार्जिंग कमीशन, यानी कमीशन जो है आफ्टर चार्जिंग है। बस ये दोनों वर्ड्स के ट्रिक को पकड़ना, ये पकड़ लिए क्वेश्चंस बन जाएगा आपसे। बिफोर चार्जिंग में नॉर्मल सी बात है, हम जब कमीशन निकालते हैं तो कमीशन निकालने का जो तरीका होता है हमारा ये होता है, जैसे हम कमीशन निकाल रहे हैं तो कमीशन इज इक्वल टू हो जाएगा जो नेट प्रॉफिट है इंटू जो रेट आपको गिवन है वो अपॉन में हंड्रेड, ये करके आप निकाल दोगे, बिफोर चार्जिंग कमीशन का कमीशन निकल गया। समझ में आया? यही चीज़ अगर आफ्टर चार्जिंग में होगा तो कमीशन निकालेंगे तो कमीशन इज इक्वल टू हो जाएगा जो नेट प्रॉफिट है वो इंटू कर दीजिएगा रेट अपॉन में हंड्रेड प्लस रेट। ये है इसका तरीका। यानी आप क्या करोगे, कमीशन निकालने के लिए net profit into rate upon में हंड्रेड प्लस रेट। चलो जैसे कि एग्जांपल से आपको शो करता हूं मैं। लेट करो कि यहाँ पे जो क्वेश्चन है उसमें प्रॉफिट दे रखा है, मान लो आप अपने से हम लेते हैं ट्वेंटी टू थाउजेंड का हमारे पास प्रॉफिट दे रखा है। अब पहला केस दिया जो कमीशन है एट द रेट ऑफ दस परसेंट लेना है, ठीक है। अब सोचो अगर ये बिफोर चार्जिंग बोला होता तो यहाँ पे कैसे निकालते हैं, तो हमारा जो नेट प्रॉफिट का कमीशन निकालते हैं तो प्रॉफिट हो गया हमारा ट्वेंटी टू थाउजेंड, वो हमने लिख दिया, मल्टीप्लाई रेट है टेन परसेंट तो टेन अपॉन में हंड्रेड कीजिएगा, ये निकल के ट्वेंटी टू हंड्रेड आ गया। समझ रहे हो? अब अगर यही वाला इस वाले मेथड से निकालने बोला होता, यानी आफ्टर चार्जिंग कमीशन बोला होता, देन फिर आप क्या करोगे, ये जो प्रॉफिट निकलता ट्वेंटी टू थाउजेंड तो था ही, इंटू करते टेन अपॉन में हंड्रेड प्लस टेन, इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये ट्वेंटी टू थाउजेंड इंटू हो गया टेन अपॉन में वन हंड्रेड टेन। अब समझो, यानी अगर दो परसेंट होता तो दो बटे में एक सौ दो, पाँच होता तो पाँच बटे में एक सौ पाँच। इस तरीके से आप ये काटिएगा, जीरो जीरो कैंसिल, ग्यारह से दो बार में कट गया, ये टू थाउजेंड का कमीशन आ गया। समझ में आया? अब देखो यही फर्क है बिफोर चार्जिंग और आफ्टर चार्जिंग। अब निकालेंगे कैसे, तो सबसे पहले आप नॉर्मल जैसे नेट प्रॉफिट निकालते हो निकाल दो, क्लोज कर लो। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, बनाया, नेट प्रॉफिट जैसे निकालते हैं निकाल दो, वहां पे लिखोगे net profit before charging commission, close किया, नीचे में फिर उसी को नेट प्रॉफिट को हमने कैरी किया और उसके बाद हम यहाँ पे कमीशन कैलकुलेट करके इंडिकेट कर देंगे, हो जाएगा। मैं अभी आपको एक एग्जांपल से इंडिकेट कर देता हूँ, जो इससे पहले वाला मैंने आपको deferredrevenueexpenditure का टॉपिक करा है उसको भी एक एग्जांपल से सॉर्ट आउट कर देता हूँ और इस टॉपिक को भी करा देता हूँ। आई होप आप आसानी से इसे कवर कर पाओगे। तो गाइज मैंने आप लोगों को अभी deferredrevenueexpenditure का टॉपिक कराया था, अब हम इलस्ट्रेशन नंबर फोर्टीन देख रहे हैं डी के गोयल की बुक से। चलो मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल को सॉर्ट आउट करने के लिए कि जो हमने सीखा वो कैसे यूज़ करेंगे।
जैसे देखो हमारे पास एडजस्टमेंट में है क्लोजिंग स्टॉक, ये ट्रीटमेंट हमें करना आता है। कहता है write off one fifth of advertisement expenditure, ये हमारे Deferred Revenue Expenditure का है। चलो अब हमने, मैंने आपको क्या बताया कि हम पहले सबसे पहले क्वेश्चन में ढूंढेंगे हमारे पास एडवर्टीजमेंट दे कितना रखा है। एडवर्टीजमेंट आपको कितना दे रखा है, सिक्स थाउजेंड। तो अब मैंने क्या बताया था कि हम इसका दो ट्रीटमेंट करेंगे। सिक्स थाउजेंड को, जो सिक्स थाउजेंड हमारे पास वैल्यू दे रखा है, इसका वन फिफ्थ उसने कहा राइट ऑफ करना है, तो इसका इंटू वन बाय फाइव करोगे that is come twelve hundred. इस ट्वेल्व हंड्रेड को हम क्या करेंगे, मैंने बताया पहले हम पी एन एल के डेबिट में डालेंगे। तो देखो इन्होंने भी वही काम किया होगा, यहाँ ऊपर में सबसे ऊपर में एडवर्टीजमेंट दिखा है one fifth of six thousand, twelve hundred यहाँ पे इंडिकेट कर दिया। और दूसरा ट्रीटमेंट मैंने क्या बताया था कि अब सिक्स थाउजेंड में से ट्वेल्व हंड्रेड तो हमने राइट ऑफ कर दिया, बाकी का जो अमाउंट होता है यानी सिक्स थाउजेंड में ट्वेल्व हंड्रेड माइनस करने पे फोर्टी एट हंड्रेड, इसको हमने बताया था एसेट्स में शो करते हैं। तो देखो एडवर्टीजमेंट expenditure के नाम से फोर्टी एट हंड्रेड expenditure यहाँ पे एसेट्स में शो कर दिया गया। बस ये ट्रीटमेंट होके कंप्लीट हो गया, पक्का है। अब इसके सिवा जो इसमें ट्रीटमेंट है डेटर्स वाले, ये आपको करा रखा है, बैड डेप्ट्स के टॉपिक, प्रोविजंस का भी करा रखा है, इंटरेस्ट का भी करा रखा है, सैलरी वगैरह आउटस्टैंडिंग है, ये भी आपको कराने सिखा रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब हम जैसे कमीशंस, मैनेजर के कमीशंस की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ है, इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टींथ। अब इस फिफ्टींथ में ये क्वेश्चंस दे रखा है, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। क्लोजिंग स्टॉक का ट्रीटमेंट हमें आता है, वेजेस का ट्रीटमेंट आता है, बैड डेप्ट्स और इसके प्रोविजन का ट्रीटमेंट आता है, रेंट एलेवेंथ मंथ का है यानी वन मंथ का आउटस्टैंडिंग है वो भी आता है, लोन जो है इतने तारीख को लिया है, ये लोन वाले सारे ट्रीटमेंट मैंने कराए हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं इसके भी लिंक डाल दूंगा कि इंटरेस्ट वगैरह का टॉपिक कैसे है, वो फिर भी आप कर रखे हो। डेप्रिसिएशन ये भी हमने कर रखा है। आप कह रहा है मैनेजर्स का कमीशन है ten percent on net profit after charging commission. अभी मैंने आपको बताया था आफ्टर और बिफोर चार्जिंग, आफ्टर चार्जिंग ठीक है। अब यहाँ पे हम पहले क्या करेंगे, मैंने आपको बताया कि पहले हम ट्रेडिंग और पीएनएल अकाउंट बनाएंगे। तो देखो इन्होंने ट्रेडिंग अकाउंट बनाया, ट्रेडिंग अकाउंट से इनका ग्रॉस प्रॉफिट आया एटी टू फोर हंड्रेड, इसको यहाँ पे ले लिए। अब इससे इन्होंने पीएनएल अकाउंट क्लोज किया। मैंने आपको बताया था नॉर्मल पीएनएल जैसे बनाते हैं आप बनाओ, इसका बैलेंस आ गया, आप यहाँ पे लिख दोगे being profit before charging managers commission, ये हमने इंडिकेट कर दिया thirty two hundred, thirty two thousand two hundred, ये हमने ले लिया। अब हमें करना है आफ्टर चार्जिंग कमीशन। तो मैंने क्या बताया था थर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड जो नेट प्रॉफिट है इंटू क्या बताया था रेट अपॉन में हंड्रेड प्लस रेट, तो रेट है टेन परसेंट अपॉन में हंड्रेड प्लस रेट, ये बताया ना आपको। देखो मैंने बताया था जो net profit into rate upon में हंड्रेड प्लस रेट, इस फॉर्मूले को बताया था अभी आपको। तो बस उसी तरीके से देखो नेट प्रॉफिट जो थर्टी टू टू हंड्रेड आया था वो इंटू रेट दे रखा है टेन परसेंट अपॉन में हंड्रेड प्लस टेन यानी वन हंड्रेड टेन, इसको काटेंगे ये पैसे आ गए, ये mananager's commission आउटस्टैंडिंग के नाम से इंडिकेट कर दीजिए, बताया था आपको। फिर जो बचा बैलेंस ये नेट प्रॉफिट हो गया कंप्लीट।
इसको ऐसे क्यों करो, एक बात और बताता हूँ। कई लोग क्या करते हैं, ये डायरेक्ट पे यहीं पे कैलकुलेट करते हैं, बट अगर आपका कैलकुलेशन साउंड नहीं है, आप अभी चूँकि एलेवेंथ में है ना तो कैलकुलेटर वगैरह अलाउड है आपको, तो अगर यहाँ पे गलती हुआ तो पूरा नेट प्रॉफिट मैंने गलत माना जाएगा, यानी पी एन एल ही गलत हो गया। अब सपोज करो आपने ये वाला तरीका अपनाया और नेट माने जो mananager's commission निकालने में गलती हो गई, तो भी आपके यहाँ तक तो गल सही माने जाएंगे, तो इसके एक आध नंबर कट जाएंगे, बाकी आपको मार्क्स मिलने चाहिए, ठीक है। अब इसका क्या बताया था, एक ट्रीटमेंट mananager's commission जो होगा वो कहाँ दिखाना है, तो बैलेंस शीट में लायबिलिटीज़ में शो करते हैं, तो वही हमने दिखा दिया यहाँ पे देखो आउटस्टैंडिंग mananager's commission 2927 के नाम से, बाकी जो ट्रीटमेंट है वैसे है। तो ये टॉपिक अब हमने कर लिया। अब आप ये टॉपिक आराम से कवर कर लीजिएगा मैनेजर के कमीशन का। हम नेक्स्ट एडजस्टमेंट में फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। जाते जाते चैनल पे अगर नए हैं तो इसे ज़रूर से लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर से दबाया कीजिए, इससे जो भी हमारे लेटेस्ट वीडियोस होंगे आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best.